अभी आज का जो टेम्परेचर है हमारा नाइट टेम्परेचर 4.5 डिग्री सेंटीग्रेड है, जो कह सकते हैं कि बहुत ही जिसकी वजह से धुंध पड़ रही है और ठंडक ज़्यादा है। तो इसलिए लोगों को हम यही सलाह देते हैं कि वो घरों के अंदर रहें, सुरक्षित रहें, अपने जो जानवर हैं, पशु हैं, उनको शेल्टर के अंदर रखें, शेड के अंदर रखें। इस साल अगर देखें तो 2.2 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर था, जो कि हमको दो तारीख को रिकॉर्ड किया। इसी तरह से अगर अगर इसके कंपैरिजन में देखें लास्ट ईयर, तो वो भी दो तारीख को ही मिनिमम टेम्परेचर रिकॉर्ड हुआ था, बट वो 3.3 डिग्री सेंटीग्रेड था। तो almost 1.1 degree centigrade higher temp lower temperature इस साल था। तो लास्ट ईयर के कंपैरिजन में इस बार टेम्परेचर ज़्यादा ठंडा है। इस साल की बात करें तो अभी हमारे पास एक हफ्ते का तो अनुमान है कि ऐसे ही टेम्परेचर में डाउनफॉल है और तो एक हफ्ते के बाद भी कुछ सिचुएशन क्लियर हो पाएगी। बारिश तो अभी मुश्किल लग रही है, बारिश नहीं है, बारिश नहीं है, कोई वेस्टर्न डिस्टर्बेंस एक्टिव नहीं हो रहा है जिसकी वजह से बारिश के चांस नहीं है। सॉइल थर्मामीटर है जो हम पाँच सेंटीमीटर की डेप्थ पे, दस सेंटीमीटर सॉइल डेप्थ पे और बीस सेंटीमीटर की सॉइल डेप्थ पे रिकॉर्ड करते हैं, जिससे कि हम जो है दूसरी फसलें हैं उसके रूट जोन पे का टेम्परेचर कितना है उस इस बेसिस पे इसका क्रॉप वेदर रिलेशनशिप असेस करते हैं। ये ऑर्डिनरी रेन गेज है, इसमें जब रेनफॉल जिस दिन होती है वो रेनफॉल इस फनल के थ्रू अंदर कलेक्टर लगा हुआ है, उस कलेक्टर में कलेक्ट हो जाता है और हम नेक्स्ट डे मॉर्निंग में आके आठ बजे ये ऑब्जर्वेशन लेते हैं और बताते हैं कि पिछले ट्वेंटी फोर आवर में कितना रेनफॉल हुआ। दो थर्मामीटर वर्टिकल और दो हॉरिजॉन्टल लगे होते हैं। तो अगर ये हॉरिजॉन्टल थर्मामीटर की बात करें, मैक्सिमम थर्मामीटर है जो कि हमें बताता है कि 24 आवर में कितना मैक्सिमम टेम्परेचर था। नीचे थर्मामीटर लगा है वो मिनिमम थर्मामीटर बोलते हैं, वो बताता है कि रात का टेम्परेचर कितना था।
ਲਗਾਤਾਰ ਮੌਸਮ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਗਿਰਾਵਟ ਆਉਣ ਨਾਲ ਸਰਦੀ ਲਗਾਤਾਰ ਵੱਧਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਕੜਾਕੇ ਦੀ ਸਰਦੀ ਪੈ ਰਹੀ ਹੈ, ਲੋਕ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਕੈਦ ਹੋਣ ਲਈ ਮਜਬੂਰ ਨੇ। ਆਖਿਰ ਕਿੰਨੇ ਦਿਨ ਤੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਠੰਡ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪਵੇਗਾ? ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਮੌਸਮ ਵਿਗਿਆਨੀ ਨੇ ਉਹ ਅਨੁਮਾਨ ਲਗਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜਾਣਕਾਰੀ ਇਕੱਠਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮੌਸਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਹੈ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦਾ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਤੇ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦਾ ਮੌਸਮ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੀ ਗਿਰਾਵਟ ਰਹੀ ਹੈ, ਕੀ ਕੁਝ ਸਭ ਤੋਂ ਠੰਡਾ ਰਿਹਾ, ਕਿਹੜਾ ਦਿਨ ਸਭ ਤੋਂ ਠੰਡਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਅਤੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ ਵਿੱਚ ਕਦੋਂ ਤੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਾਹਤ ਮਿਲੇਗੀ। ਅਸੀਂ ਇਸ ਵਕਤ ਅ, ਫਰੀਦਕੋਟ ਵਿੱਚ ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਜੋ ਹੈ ਉਸ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹਾਂ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਨਜ਼ਰ ਮਰਵਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸਰਫੇਸ ਤੇ ਤੇ ਆਟੋਮੈਟਿਕ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਾਫੀ ਕੁਝ ਇੱਥੇ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ, ਪ੍ਰੋਪਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲਵਾਂਗੇ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸੁਧੀਰ ਕੁਮਾਰ ਮਿਸ਼ਰਾ ਜੀ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦਾ ਪੂਰਾ ਜਾਣਕਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਉਹ ਰਹਿਣ ਵਾਲੀ ਹੈ। ਸੁਧੀਰ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਵਾਗਤ ਹੈ आपका Dainik Savera।
Thank you.
Sudhir जी, अभी हाल की घड़ी की बात की जाए, सबसे पहले जान लेते हैं मौसम का क्या हाल है।
मौसम ठंडा है कुल मिला के। अभी आज का जो टेम्परेचर है हमारा नाइट टेम्परेचर 4.5 डिग्री सेंटीग्रेड है, जो कह सकते हैं कि बहुत ही जिसकी वजह से धुंध पड़ रही है और ठंडक ज़्यादा है। तो इसलिए लोगों को हम यही सलाह देते हैं कि वो घरों के अंदर रहें, सुरक्षित रहें, अपने जो जानवर हैं, पशु हैं, उनको शेल्टर के अंदर रखें, शेड के अंदर रखें और उनको समय-समय पर गर्म पानी पिलाते रहें।
अभी हाल की घड़ी में अ, कम से कम टेम्परेचर की बात की जाए इन सर्दियों की कितना रहा?
इस साल अगर देखें तो 2.2 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर था, जो कि हमको 2 तारीख को रिकॉर्ड किया। इसी तरह से अगर अगर इसके कंपैरिजन में देखें लास्ट ईयर, तो वो भी 2 तारीख को ही मिनिमम टेम्परेचर रिकॉर्ड हुआ था, बट वो 3.3 डिग्री सेंटीग्रेड था। तो almost 1.1 degree centigrade higher temp lower temperature इस साल था। तो लास्ट ईयर के कंपैरिजन में इस बार टेम्परेचर ज़्यादा ठंडा है।
अगर पिछली बार ही कंपेयर करें तो लगता है आने वाले सालों में इसी तरह रहा तो काफ़ी ठंडक हो जाएगी।
हाँ, कह सकते हैं। एक्चुअली ये 2 साल 3 साल के बेस पे हम नहीं बोल सकते। आ, अगर 2020 की बात करें तो हमारे पास 0.2 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर भी रिकॉर्ड किया था एक तारीख को, फर्स्ट जनवरी 2020, 0.2 डिग्री सेंटीग्रेड। उसके बाद फिर हमें मिला three three point three degree centigrade और इस साल हमें 2.2 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर मिला। तो फ्लक्चुएशन बहुत ज़्यादा है। लोगों को सलाह यही है कि वो टेम्परेचर के हिसाब से अपने घरों से बाहर निकलें, धुंध में ड्राइव स्लो करें और सुरक्षित रहें।
अभी कब तक लोगों को सामना करना पड़ सकता है इसका धुंध का और ठंड का?
इस साल की बात करें तो अभी हमारे पास एक हफ्ते का तो अनुमान है कि ऐसे ही टेम्परेचर में डाउनफॉल है और तो एक हफ्ते के बाद भी कुछ सिचुएशन क्लियर हो पाएगी।
तो अभी हाल की घड़ी में कुछ लग रहा है बारिश का कुछ आना जाना हो सकता है ऐसा कुछ?
बारिश तो अभी मुश्किल लग रही है, बारिश नहीं है, बारिश नहीं है, कोई वेस्टर्न डिस्टर्बेंस एक्टिव नहीं हो रहा है जिसकी वजह से बारिश के चांस नहीं है।
तो काफ़ी कुछ लगा हुआ है, शुरुआत जानकारी ले लेते हैं। सॉइल थर्मामीटर सर, इसके बारे में जानकारी दीजिए, ये कैसे वर्क?
आ, ये सॉइल थर्मामीटर है जो हम 5 सेंटीमीटर की डेप्थ पे, 10 सेंटीमीटर सॉइल डेप्थ पे और 20 सेंटीमीटर की सॉइल डेप्थ पे रिकॉर्ड करते हैं, जिससे कि हम जो है दूसरी फसलें हैं उसके रूट जोन पे का टेम्परेचर कितना है उस इस बेसिस पे इसका क्रॉप वेदर रिलेशनशिप असेस करते हैं।
तो इसके आगे की बात की जाए, आगे चल लेते हैं।
अभी ऑल ओवर रोज़ाना आपकी टाइमिंग क्या रहती है यहाँ पर आने की, किस जांच वगैरह की?
हम साढ़े सात बजे और टू थर्टी पे, ढाई बजे, दो, दो बार हम दिन में ऑब्जर्वेशन लेते हैं इसका डेली।
और ये रेन का कुछ है यहाँ पर, इसके बारे में थोड़ा बता दीजिए।
ये ऑर्डिनरी रेन गेज है। इसमें जब रेनफॉल जिस दिन होती है वो रेनफॉल इस फनल के थ्रू अंदर कलेक्टर लगा हुआ है, उस कलेक्टर में कलेक्ट हो जाता है और हम नेक्स्ट डे मॉर्निंग में आके आठ बजे ये ऑब्जर्वेशन लेते हैं और बताते हैं कि पिछले ट्वेंटी फोर आवर में कितना रेनफॉल हुआ।
ठीक है, तो आगे और जानकारी ले लेते हैं। तो इस साइड में सर कुछ लगा हुआ है, इसके बारे में थोड़ा बता दीजिए, इसमें क्या कुछ होता है और इससे क्या कुछ अनुमान लगता है?
इसको सिंगल स्टीवेंसन स्क्रीन बोलते हैं। इसके अंदर हमारे थर्मामीटर्स जो हैं, एयर थर्मामीटर्स, वो प्लेस्ड होते हैं। अगर आप इसको खोल के देखें तो इसमें आपको दो थर्मामीटर वर्टिकल और दो हॉरिजॉन्टल लगे होते हैं। तो अगर ये हॉरिजॉन्टल थर्मामीटर की बात करें, मैक्सिमम थर्मामीटर है जो कि हमें बताता है कि 24 आवर में कितना मैक्सिमम टेम्परेचर था। और इसी तरह से जो नीचे थर्मामीटर लगा है वो मिनिमम थर्मामीटर बोलते हैं, वो बताता है कि रात का टेम्परेचर कितना था।
दिन का रात का अलग अलग बताते हैं दोनों।
हाँ, ये, ये मैक्सिमम थर्मामीटर दिन का टेम्परेचर बताता है और ये नाइट टेम्परेचर बताता है मिनिमम थर्मामीटर। इसी तरह से ड्राई बल्ब थर्मामीटर और वेट बल्ब थर्मामीटर हमारा रिलेटिव ह्यूमिडिटी कैलकुलेट करने के लिए यूज होता है।
इसके बाद आगे चल लेते हैं। सर ये जो विंड का लगाया आपने, जो ये वाला है, इसके इससे क्या कैसे कैलकुलेट होता
इससे ये विंड का डायरेक्शन बताता है कि हवा किस दिशा से आ रही है, इसको विंड वेन बोलते हैं। तो जिस तरह से विंड आ रही है उसको वो विंड का डायरेक्शन हम इससे विंड वेन से मेजर करते हैं।
है? तेजी वगैरह जो नापते हैं वो उसी से नापते हैं?
हवा, हाँ, जो हवा की स्पीड कितनी है वो हम बताते हैं, उससे मेजर करते हैं। एनीमोमीटर बोलते हैं उसको। इस समय अगर आप देखिए तो वो काम कंडीशन में है, उसमें मूवमेंट नहीं है, तो काम है, हवा चल नहीं रही है। जब <clears throat> अभी हम इससे केवल ये अनुमान लगा सकते हैं कि इस समय कोई कंडीशन नहीं है, विंड की कोई कंडीशन नहीं है।
देखा काफ़ी लोगों ने होगा इसको, इसके अंदर कुछ मीटर वगैरह लगाए रहते हैं।
इसमें मीटर लगा होता है, जब ये विंड के इफेक्ट से सर्कुलेट करता है इसके कप्स, तो उसमें ऑटोमेटिकली वो मीटर में रीडिंग रीड हो जाती है, जिसको हम सात साढ़े सात बजे आके टाइम पे उसको रीडिंग ले लेते हैं और पिछले दिन की रीडिंग से माइनस करने के बाद ट्वेंटी फोर आवर्स से डिवाइड करते हैं तो हमें kilometre per hour wind speed मिल जाती है।
ओके, थोड़ा आगे चल लेते हैं। सर अभी जो ये लोटस के तरीके को दिखाई दे रहा है, इसको क्या बोलते हैं, इसका क्या यूज़ होता है?
इसका नाम है कैम्पबेल स्टोक्स सनशाइन रिकॉर्डर। इससे धूप कितने घंटे रहा और कितने घंटे छाँव रहा वो मेजर करते हैं। बेसिकली इससे हम सूरज की रोशनी मेजर करते हैं।
ये ऑटोमेटिक रहता है या मैनुअल रहता है?
नहीं, ये मैनुअल है, सारा मैनुअल है, ये मैनुअल है। ऑटोमेटेड ये है ऑटोमेटिक वेदर स्टेशन।
ये
ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ, ਇਹ ਇਸ ਵਕਤ ਜੋ ਸ- ਅ, ਤਸਵੀਰ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ, ਜਿੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਸੋਲਰ ਦੀ ਪੈਨਲ ਵੀ ਲਗਾਈ ਦਿਖ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਹ ਹੈਗਾ ਆਟੋਮੈਟਿਕ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਿਆ ਸੀ ਉਹ ਮੈਨੂਅਲ ਸੀਗਾ। ਜੀ ਸਰ, ਇਸਕੇ ਬਾਰੇ ਬਤਾ ਦੀਜੀਏ।
ये ऑटोमेटिक वेदर स्टेशन है जो हमने सरफेस ऑब्जर्वेटरी के इंस्ट्रूमेंट्स हैं, ऑलमोस्ट वो सारे इंस्ट्रूमेंट और कुछ एडिशनल इंस्ट्रूमेंट इसमें ऑटोमेटिकली सेंस होते हैं सेंसर के थ्रू। और डेटा लॉगर है, डेटा लॉगर में डेटा रिकॉर्ड होता है, बैटरी के थ्रू, सोलर पैनल के थ्रू बैटरी चार्ज होती है और ऊपर ट्रांसमीटर लगा होता है, ट्रांसमीटर के थ्रू डेटा ऑटोमेटिकली ट्रांसफ़र हो जाता है। तो सेंसर्स डेटा सेंस करते हैं, रिकॉर्ड करते हैं और ट्रांसमिट करते हैं। इसमें हमारा मैनुअल इंटरवेंशन कोई नहीं है, हम मेंटेन करते हैं केवल इसको।
ओके, कई बार ऐसा होता है कि मैनुअल और ऑटोमेटिक कुछ फ़र्क निकल आया?
हम उसको वेरीफाई करते हैं, कई बार किसी सेंसर की खराबी की वजह से डिफरेंसेस आते हैं तो हम उसको रिप्लेस कर देते हैं।
और ये साइड वाला ये वाला लगा, ये भी सेम ही है?
हाँ, ये ये सेम है। एक्चुअली दो सेंसर, इसमें सेंसर्स का डिफरेंस है। एक हमारा ये जो ए डब्ल्यू एस लगा है ये इसरो के थ्रू लगा हुआ है, दूसरा इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के थ्रू लगा हुआ है। तो काम दोनों का सेम है, बट सेंसर्स अलग अलग हैं दोनों में।
ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮਚ। ਤਾਂ ਸੁਧੀਰ ਜੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਸੀਗੇ। ਅ, ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਇਹ ਸਟੇਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹ ਵਾਲਾ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਪੂਰੀ ਜਾਂਚ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਇਸ ਵਕਤ ਮੌਜੂਦ ਆ। ਤਾਂ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਕਰੀਬ ਇੱਕ ਹਫ਼ਤੇ ਦਾ ਡਾਟਾ ਜੋ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਉਸ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਇੱਕ ਹਫ਼ਤੇ ਤੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਾਹਤ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣ ਵਾਲੀ। ਇੱਕ ਹਫ਼ਤੇ ਤੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਰਦੀ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪਵੇਗਾ। ਧੁੰਦ ਵਗੈਰਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪੈ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਇਸ- ਇਸ ਵਾਰ ਦਾ, ਇਸ ਸਾਲ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਤੱਕ ਦਾ ਠੰਡਾ ਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉਹ 2 ਜਨਵਰੀ ਦਾ ਹੁਣ ਤੱਕ ਰਿਕਾਰਡ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਫਿਲਹਾਲ ਦੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਅਪੀਲ ਵੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਜਾਨਵਰ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪਸ਼ੂ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਰੱਖੇ ਨੇ, ਉਹ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੈਲਟਰ ਕਰਕੇ ਰੱਖਣ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਢੱਕ ਕੇ ਰੱਖਣ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਿੰਡਾਂ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਤੇ ਗਰਮ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਿਆਇਆ ਜਾਵੇ। ਤਾਂ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੀ ਅਪੀਲ ਜਿਹੜੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਹਾਲ ਦੀ ਘੜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਅੰਕੜਿਆਂ ਅਨੁਸਾਰ ਇੱਕ ਹਫ਼ਤੇ ਤੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਠੰਡ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪੈ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਠੰਡ ਦਾ, ਕੋਹਰੇ ਦਾ, ਧੁੰਦ ਦਾ ਐਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਾਹਮਣਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਨਾ ਪੈ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਫਰੀਦਕੋਟ ਤੋਂ ਕੈਮਰਾ ਪਰਸਨ ਰਾਜੇਸ਼ ਬਾਗੜ ਦੇ ਨਾਲ ਸੂਰਜ ਪ੍ਰਕਾਸ਼, Dainik Savera TV।